दोस्तों Study91 की YouTube चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और आज दोस्तों हम दो बाग करने जा रहा हैं भारत की मृदा के बारे में दोस्तों इसके पहले मैं एक lecture ले चुका हूँ इस chapter पर जिसमें इन चार मिदा के बारे में मैं आपको पढ़ा चुका मैं आपको बताया जलोड मिट्य क्या होती यानि जिसको हम काप मिट्टी बोलते हैं यह क्या होती है काली मिट्ी या रिगुर मिट्टी किसे कहा जाता है लाल मिट्टी किसे का आ जाता और लेटेराइट मिट्टी किसे का आ जाता इन चार मिट्टियों के बारे में बहुत डिटेल से हम लोगों ने बातचीत किया, आज दुस्तों फिर से हम अगले चार मिट्टियों के बारे बात करने जा रहे हैं उसके बाद ये चैप्टर का जो सबसे बड़ा पॉइंट है वो आपका clear हो जाएगा एक और lecture लेक्षर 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 पर जो इस चैप्टर का summary होगा और इसके बाद यह chapter आपका close हो जाएगा दिन अगले chapter पर हम लोग विजिट करेंगे वनस्पती ठीक है तो याद रखेगा आज लोग पंडे वाले हैं परवती मिट्टियों के बारे में सुस्क यानि मरुस्थली मिट्टियों के बारे में लवड़ी या पीट मिट्टि का आज आता है इसके बारे में ठीक है तो विट मैपिंग देखेंगे कि कहां कौन सी मिट्टि पाई जाती है और कल की तरह आज का भी chapter बड़ा important है तो चलिए start करते हैं ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों बात और याद रखेगा study91 का application आज चुका है अभी तक आपने install नहीं किया तो जल्दी से जाकर play store से download कर लीजे और इसे install कर लीजे यहाँ पर आपको subject wise हर एक बिसह पढ़ने का मौका मिलेगा उस बिसह का keyword भी मिलेगा आपको पढ़ने के लिए यानि जो blog होगा वो मिलेगा बीडियो मिलेगा प्लस उस chapters related बहुत सारे आप test भी दे सकते हैं जो कि आपको हमारे application पर दिया गया है तो application अपने आप में बहुत बड़ा है और आपकी बहतर तैयारी करने में आपकी बड़ी मदद करने वाला है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं आगे बात आती दोस्तों चारतर की मिट्टियों के पढ़ने के बाद आज पांची प्रकार की मिट्टी को पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है परवती मिट्टी एक बात पहले और याद रखिया आप परवती मिट्टी के साथ साथ बहुत सारे भुगल बेत्याओं ने क्या किया है कि यहाँ पर परवती मिट्टी के साथ साथ एक और मिट्टी को जोड़ दिया है जिसका नाम है वनीय मिट्टी क्या नाम है वनीय मिट्टी तो याद रखेगा कई जगा किताबों में खोल कर आप देखेंगे पढ़ेंगे जब तो वहां आपको पता चलेगा कि इसी के साथ एक और टॉपिक जुड़ा होता है वनीय मिट्टी ठीक है तो वनीय मिट्टिया कुछ अलग नहीं होती इनी को दोनों को जोड़ करके आज मै आपको बताने जा रहा हो ठीक है इसको ध्हान दीजीगा परवती मिट्टिया नाम से ही पता चलता है परवती यानि ऐसी मिट्टी जो किसी परवत पर पाई जाती है या परवत के आसपास के छेत्रों में विक्सित हों उन मिट्टियों को परवती मिट्टी कहा जाता है और पूरे परवत हरे भरे कैसे दिखते हैं, जब वो वनाच्छादीत होते हैं, तभी तो हरे भरे नजर आते हैं, और वहाँ पर भी इस तरह के मिट्टियां पाई जाती हैं, इसे वनी मिर्दा भी कहते हैं, इसका विस्तार भारत में 2.8-5 लाख वर्ग किलोमेटर के छेत्र में यह वनी मिट्टी यह परवती मिट्टी का छेत्र फैला हुआ है, याद रहेगा आपको, याद रखेगा, पाच्वी सबसे बड़ी मिर्दा है, कराइए नवीन और विक्सित मिर्दाएं होती हैं, याद रखी यह मिर्दा कैसी होती है, नवीन होती है, लेकिन अविक्सित सवस्था में होती है कोई भी चीज जो नवीन होता है ना वो विक्सित नहीं होता है क्योंकि नए नए चीज जिर डेवलप हो रहे होते हैं तो नवीन कहां से होगा वो अविक्सित होता है धीरे धीरे वो विकास्चिल की प्रक्रियाम होता और आगे बढ़ता है तो याद परटी पर इस परवती मिट्टीयों का विस्थार है पूरोतर की बात कर रहे हैं, पूरोतर मतलब अरे उत्तर पूरो भारत की बात कर रहे हैं, जहाँ पर सेविन सिस्टर्स वाले राज्य हैं, कौन-कौन से अरे रांचर प्रदेश हो गया, नागा लेंड हो गया, मेघालय हो गया, मिजोरम हो गया, त्रिपुरा हो गया, ठीक है ये राज्य जहां पर मैं उन राज्यों की बात करूँ, वहीं पर ये मिटियाओं वाले छेत्र पाई जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर पहाड भी बहुत जाते हैं, परवत जाते हैं, तो परवती मृदा भी वहाँ पाई जाती है, प्राइदीपी भारत के जो पहाडी छेत्र है प्राइडीपी भारत का छेत्र है वो प्राइडीपी भारत कहा जाता है प्राइडीपी भारत में जो पहाडी छेत्र हैं उन पहाडी छेत्रों में भी इसी तरह की मृदा फैली हुई है करा घाटियों में प्राय हब घाटी जानते हैं न दो परवतों के बीच का जो अस्थान होता घाटी के रूप में जाना जाता है लिखरा घाटियों में यह दुमटी और उपरी डालो उपर इनकी प्रकृती काफी मोटे कड़ो वाली होती है दोस्तो घाटियों में निचले तरफ देखेंगे तो दोमटी प्रकार की मिट्टी मिलती है लेकिन परवतों पगर उपर की साइड जाएंगे तो आप पर मोटे कड़ो वाली मिट्टी मिलती है जिसके कड़ मोटे मोटे होते हैं करा साथ ही साथ उपरी ढालों की अपेक्षा निचली घाटियों में ये मिर्दाएं अधिक उरवर होती हैं, मतलब इन मिट्यों में उरवरा पन की जो सक्ती होती है, वो उपर वाले की अपेक्षा कृत जादा होती है, यही वज़ा है कि घाटियां हरी भरी होती हैं, घाटियां क्या होती हैं, हरी भरी होती हैं, दो परवतों के बीच के अस्थान को घाटी करते हैं, घाटियां हमेशा हरी भरी नजर आती हैं क्योंकि यहां के मिट्टी जो होती है, इसमें उरवरा पन बहुत जादा होता है, पाई जाती है तथा मिर्दा अपर्दन अब आप सभी को पता है कि परवतों पर बरसा भी खोब होती है भुवस्खलम भी खोब होता है ये सारी प्रक्रियाएं देखी जाती है ताब दाब का प्रभाव भी खोब पड़ता है यानि मिर्दा का अपर्दन तो होगा ही होगा त जाएगा, पहाड एकदम ऐसे नहीं होता है पहाड ऐसे होता है, ठीक है? तो इसलीह कहा जा रहा है कि पतली परत की रूप में ये परवती मिरदाज होती है, विक्सित होती है समझ में आ रहा है की नहीं? आएगा समझ में, इतमिनान से पढ़ा करिए, देखे मेरी यादत है जब मैं अपने टॉपिक को पढ़ाता हो न तो मैं इधर उधर की कोई बाते नहीं करता हूँ, और मैं कोसिस करता हूँ, कि जादा तर बाते ऐसी हो जो सामान नहीं हो, जो इसको आप आसानी से समझ सको, अगर मैं किताबी बाते आपको बताने लगोंगा, तो आप बड़ा परिसान हो जाओगे, ठीक है, तो यहां मैंने कुछ ऐसा कठिन बात नहीं बता है, जो आपको याद नहों हो पाए, चलिए आगे बढ़ते हैं, दिख रहा है यहां पर कि परवत्ती मिर्दा की प्रकिर्दी कैसी होती है, अमली होती है, सर, सर, एक मिनट रुप जवाब, सर, कल आपने पढ़ाया था, कि मिट्टी का जो पियचमान होता है, वो छे से साथ होता है, ऐसा आपने बताया था, और सर, आपने एक बात और बताया था, कि मिट्टी ना तो ज़्यादा अमली होनी चाहिए, ना तो ज़्यादा छारी होन दोगी ठीक है ये मिट्टी हो जाती है ठीक ऐसी एक तरह से बंजर सुरूप में मिट्टी हो जाती है दूसर आपने मना किया था ठीक है लेकिन यहाँ पर देखिए मैं बता रहा हूं आपको कि यह जो परवती मिट्टी होती है इसमें क्या होते है इसकी प्रकृती खास कर कैस क्या पाये जाते हैं? जीवासम खुब पाये जाते हैं. आप कोगे सर याद करना पड़ेगा क्या? दोस्तों मैंने आपसे बताया था कि एक अपवाद कंडीसर में आप याद कर सकते हैं, जितनी मिट्टी अब तक पड़ाया, जलोल मिट्टी में जीवासम का अभाव होता है, लेटराइट में अभाव होता है काली मिट्टी में अभाव होता है लाल मिट्टी में अभाव होता है मरुस्तिली मिट्टी में अभाव होता है दलदली मिट्टी में अभाव होता है केवल यही एक मिट्टी है जहां पर जीवास्म की अधिकता पाई जाती है आप कोगे सार एक बार साबित कर दीजे न, एक बार आप प्रैक्टिकली समझा दीजी ऐसा कि हमें याद हो जाए, दोस्ते इक बात बताओ, मालो ऐसे, मालो ये परवत दिख रहा आपको न, यहाँ पर मालो ये पेड़ पौधे हैं, अब ये पेड़ पौधे अगर किसी वज जिवास्मों की अधिक्ता होती है, लेकिन जिवास्मों की अधिक्ता होने के बाउजीद भी, जिवास्मों का पूर्ड रूप से अपगटन नहीं हो पाता, और अपगटन यदि नहीं हुआ, तोहां की मिट्टी की उरवरा सक्ती बहुत अधिकर नहीं हो पाएगी, इसको याद रखेगा ल realizar पहाड़ी ढालों पर विक्सित होने के कारण यह अम्रिदा बागानी कृशी जानते हैं नहीं जिसको बाग टाइप की जो हो गया अलू उलू की खेती हो गया इसके लिए ये परवती ढाल बड़े माइने रखते हैं ठीक है तो इसको याद रखेगा यहाँ पर परवती मिट्टियां पाई जाती है अच्छा अधिकता किस चीज की होती है अभी अभी मैंने बताया कि जीवास्म की अधिकता होती यहाँ पर किसकी जीवास्म की अधिकता होती है कमी की सीज की होती है पोटास की कमी होती है चुना की कमी होती है और फास्फोरस की कमी होती है इनका अभा होता है, तो आप इसको भी याद रखेगा, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब आगे थोड़ा सा ओर डीटिल में आपको बताना चाहता हूँ, परवत्ती मिट्टी को तीन सो रूप में देखा जाता है, मुक्यता तीन कटेगरी इसको देखने के लिए मिल बट मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ ध्यान से आप मेरी बात को सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा एकदम इत्मिनान से, लिखे रहाँ परवत्ती मिट्ट यहाँ, मुक्यता तीन प्रकार की होती है, ठीक है, पहला दे रहा है, कर हिमाले के दक्षड भाग में, अगर हि माले के दक्षड भाग में, पत्थरीली मिट्टी की प्रचूरता है, कैसी मिट्टी वहाँ पर है, पत्थरीली, पत्थरीली मनें, जो पत्थरों के टूट टूट के कारण बनी हुई मिट्टी है, तो याद रखे, करह यहाँ पर पत्थरीली मिट्टी की प्रचूरता है, और इन मिट्टियों को नदियों ने बहा कर लाया है, नदी अपने साथ इन मिट्टियों को बहा कर लाती हैं और किसी एक जगा पर एकत्रित करके ये नदियां आगे बढ़ जाती हैं, तो इस मिट्टि में पत्थर धेर सारे हैं, कंकड धेर सारे होते हैं, याद रखेगा, प परवती मिट्टी पर ही रगया, तो यहाँ पर जो नीचे की तरफ आए, वहाँ पर कमकड़ पत्थर की मात्रा जादा है, लेकिन जिवास्म का अभाव होता है, परवती मिट्टी का यह अंग यह माना जाता है, लेकिन उसके बाद भी यहाँ जिवास्मों का अभाव है, चू प्राया इस मिट्टी के कड़ कैसे होते हैं, मोटे होते हैं, यह बताने वाली बात नहीं है सर, आपने पहली बता दिया है, कि यह मिट्टी पत्रिली मिट्टी है, यह छोटे छोटे कंकड़ पत्थर के तूटने की वज़य से बनी है, वो तो नदियों ने लाकर एकत्रित कर तो यह मिट्टी के कड़ कैसे होंगे, मोटे मोटे होते हैं, परन्तु दून और कांगड़ा की घाटियों में, दून मतलब देहरा दून की बाग कर रहा हूं, दून मतलब देहरा दून, कांगड़ा मतलब कुल्लू घाटी, कांगड़ा घाटी का नाम सुना है न, ठीक है, त इन छेत्रों में बारी कड़ो वाली चिकनी मिट्टियां पाई जाती है, कहाँ पर उस परवती ढालों पर पाई जाती है, और यहाँ पर चाय आलू की खेती भी खूब की जाती है, तो यह परवती मिट्टी का पहला प्रकार है, इसको ज़रा ध्यान दिश लिगा, अब देख परवती मिट्टी ही था, मैंने उसमें पढ़ाया आपको कि वहाँ पर चूने का अभाव होता है, वहाँ पर लोहे के अंस की कमी पाई जाती है, और यहाँ पर क्या देहा है, करे चूना, डोलोमाइट अधिक मात्रा में पाये जाते हैं, यह भी आपके परवती मिट्टी का ही भागा है, ठीक है, तो आप समझो कि कितना ज़्यादा विविद्टा यहाँ पर देखने की मिल ले, एक ही मिट्टी के अनेक अनेक रूप मिल ले, अरे आप आपके सर कैसे, एक बाद बताओ, क्या चोर जो होता है, जो कोई चोरी करता है, क्या चोर ब्यक्ति नहीं होता है क्या डाकू ब्यक्ति नहीं होता है क्या देश प्रेमी ब्यक्ति नहीं होता हो भी ब्यक्ति है क्या देश ग्रोई ब्यक्ति नहीं होता हो भी होता है क्या हत्यारा ब्यक्ति नहीं होता हो भी होता है टीचर हो गया जज हो गया पुलिश हो गया आरे में हो गई, सब ब्यक्तियों होते हैं, ब्यक्तियों के अलग-अलग रूप देखने को मिलने हैं, उसी तरह से यहाँ पर परवती मिट्टियों के अलग-अलग रूप हैं, तो भवडाने वाली बात नहीं है, सबके अपने-अपने क्या हैं, चरित रहें, उनके बारे में सबके अपने अपने सुरूप हैं, उसके बारे मैं आप समझें, यहाँ पर बता रहे हैं, करण मसूरी, नैनीताल, चकराता अधी छेत्रों में, चूना और डोलोमाइट की अधिकता वाली मिट्टियों का बिस्तार मिलता है, इस मिट्टी में चूना इत्मिटिक खुब पाई होती है, तो क्या होगा, वहाँ से जो चूना होता हो बह जाता है, तो मिट्टी में क्या होता है, धीरे-धीरे चूना की कमी हो जाती है, और वह भूमी कैसा हो जाता है, उर्वरकता, वहाँ की क्या हो जाती है, समापत हो जाती है, तो वह अनूत पादक भूमी हो जाती है, ऐसी भूमे में केवल चीड, साल जैसे पेड ही उगते हैं। तो आपने देखा होगा कि ऐसे परोती ढ़ालो पर चीड और साल जैसे विक्षों की अधिकता देखने को मिलती है। घाटियों में भी जहां कहां जहां तहां इस तरह की जमी हुई मिट्टी मिल जाती है। हलांकि आपर थोड़ी बहुत चावल वगरा की खेती की जाती है। तो इसको जरा आप ध्यान रखेगा। एक तीसरा टाइक तो उसको भी देख लीजे। गरा हिमाले के कई भागों में जौला मुकी उदगार से ग्रेनाइट तथा डायोराइट आदी आगने चटानों का निर्माड हुआ। गराफी आपको अलग से पढ़ने के लिए मिलेगा, वहाँ जाके देखेंगे, वहाँ काफी detail में मैंने आपको बताया है, कि आगने cell होती है, जो प्रितवी की उत्पत्ती के ठीक बात पैदा हुई थी, ठीक है, आगने cell कहलाती है, वो प्रितवी के मैगमा के ठंडा होने क फल्स रूपिंगा बिकास हुआ है, आगने cell कहराती है, ठीक है, तो याद रखेगा, उसके थुरू इन मिट्टियों का निर्माड होता है, इससे वहाँ पर आगने मिट्टियां बन गई है, इन मिट्टियों में नमी धाड करने की कुछ सक्तियां पाई जाती है, इसी वज इसको भी जराब ध्यान दीजेगा, आगे बढ़ते हैं दोस्तो, अगला देर है सुस्क या मरुस्थली मिट्टि, मरुस्थली माने कहा जाता है, ऐसी मिट्टि जो मरुस्थल वाले छेत्रों में पाई जाती है, मरुस्थल का विस्तार पूरे भारत में नहीं है, हाँ, ले चेत्र है, ठीक है, करा ये मिट्टियां 50 सेंटी मीट्र से कम वार्सिक वर्सा जहां पर होता है, ऐसे चेत्रों में ये पाई जाती है, और आपको पता होगा, आपने काफी बार सुना होगा, कि भारत में मरुस्थली करण बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या है, यानि पर भूमी धीरे-धीरे करके क्या हो जाती है, इतनी अनुक जाओ हो जाती है, कि फिर मरुस्थली भूमे में कनवर्ट हो जाती है, तो उसको भी आप ध्यान दीजेगा, ये मिट्टियां 50 सेंटी मीटर से कम वार्सिक वर्सा वाले इलाकों में मिलती है, और भारत के 1.42 ला पर भारत के जाओ हो जाती है, तो उसके पास के जो हवाईं वह भी गर्म हो जाएंगी, ये हवाई जितनी गर्म होंगी, उतनी जादा सुस्क होंगी, समझ में आ रहा है तो याद रखे और जब हवाएं सुसको होंगी तो कहीं भी अगर पानी होगा थोड़ा बहुत वो उसका वास्पी करड़ जादा होगा लेकर वास्पी करड़ के करड़ मिर्दा में कम नमी तता कार्बनिक तत्तों की अलपता होती है जिसकी वज़ा से यहाँ पर मरुस्तली मिट्टियों में ह्यूमस का अभाव होता है और अभाव हो गई होगा क्योंकि यहाँ पर सड़े गले फल फ्रूट या फिर वनस्पतियां या फिर जीव जन्तू के और सेस यहाँ पर नहीं मिले होते हैं ठीक है इस वज़ा से यहाँ पर क्या है ह्यूमस का अभाव होता है कराय की अतहर इसे किरसी के दृष्टी कोड से अनुर्वर मृदा के अंचरगर रखा जाता है अगर आपको दे दिया जाए मरुस्तल वाले शेतर में कि लो भाईया यह दोभीगा का खेत आपका है आप यहाँ खेती करो क्या आप कर पाओगे खेती नहीं कर पाओगे क्यों क्योंकि वहाँ की मिट्टी में उर्वरता ही नहीं है तो आप खेती कैसे करोगे याद रखेगा कराय यह मिट्टियां बलुई से बजरी युक्तों होती है, बलुई मिट्टी से ले करके बजरी, बजरी याने छोटे-छोटे कंगर पत्थर युक्ते मिट्टियां होती है, जिसमें जैविक पदार था और नाइट्रोजन की कमी होती है, कैलसियम कार्बोनेट की भिन-भिन मात्राइं पाई जाती है तो इसकी वज़र से मिट्टियां हमारे काम की यूज के नहीं होती है, करा लवड और फास्पोरस की परचूरता यहां पर होती है लेकिन जीवास्म और नाइट्रोजन का अवहाओ भी यहां पर पाया जाता है इसको याद रखेगा चलिए, यह देखे कुछ इमेज आपको दिख रहा है इस तरह का इमेज देख लिए साइड आपको जाने के बाद भी नजर आए तो यह मरुस्थल छेत्र है जहां पर छोटे-छोटे ब्रिक्ष आपको दिख रहे यह जो ग्रीन-ग्रीन दिख रहे है यह चोटे-छोटे ब्रिक्ष है तो जहां तहां उगे हुए है लेकिन यह पूरा का पूरा मरुस्थल आपको नजर आ रहा है देखिए इसके बारे में दो लाइन दिखा हुआ यहाँ पर क्या बताया जा रहा है सुनिए पश्मी राजस्थान जितना ज़्यादा पश्मी में जा सकते हैं पाकिस्तान वाले स्टर्क्रिक लाइन जहां पर रहे हैं वहाँ पर चले जाएए लिखिए आप पश्मी राजस्थान या दक्षडी पंजाब में या फिर पश्मी हर्याणा और उत्तरी गुजरात के यह सब मरुथल वाले बेल्ट हैं चारो तरफ से जो दिशा वो बता रहा है आपको यहाँ पर यह सुस्क प्रदेसों में इस तरह की मिट्टी पाई जाती है इस मिट्टी में सामानत्य कम जल की आवसकता वाली फसलों को उजाय जा सकता है यानि ऐसे फसल जिनको जल की आवसकता कम होती है वो यहाँ पर उख सकते हैं जैसे मोटे अनाज हो गया बाजरा हो गया जौर हो गया रागी हो गया तिलहन हो गया इन सबकी खेतियां यांपर बड़े पैमाने पे की जाती है, इसको भी आप याइद रखेगा, चलिए, अगला है सात्मा, सात्मा है लमड़ी या चारी मिर्दा, सुनिए गाँ, लिकर आप बिहार में, उतर्पदेस में, हर्याना में, पंजाब में, राजस्थान में, और महर आप थोड़ा सा पहले इसको पढ़ लीजे, फिन मैं आपको बताता हूँ, कर आप उन्हें रे भी कहा जाता है, लमड़ी या छारी मिट्टियों को रे नाम दिया जाता है, कहीं कहीं पर कलर कहा जाता है, हमारे घर के आसपास के जो छेतर होते हैं, वहाँ पर आप सुने जैसे छोटे-छोटे पौदे होते हैं, ठीक है, वो उगे रते हैं, तो ये उसर वाली जो भूमी होते हैं, यहीं लमड़ी या छारी भूमी कहीं जाती है, कहीं कहीं पर इसको थूर कहा जाता है, कहीं कहीं पर इसको कारल नाम दिया जाता है, कहीं चोपन कहा जाता है, यह कई भूमी का नाम है, कर आधी कई नामों से ने पुकारा जाता है, नारू द्वारा सीचित तथा उच्छी भूमीगत जलस्तर वाले इलाकों में, यह केसिका, कोसिका नहीं रहेगा या केसिका रहेगा, किस क्रिया से केसिका लेखिएगा केसिका क्रिया आपने पढ़ा होगा ना केसिकत्तों के बारे में पढ़ा होगा ठीक है फिजिक्स में नहीं पढ़े हैं तो जाके देख लेजे करा केसिका क्रिया के द्वारा भूमिकत लमड धरातल पर आज आते हैं और ये मिट्ट्वी को क माद्यम से उपर चर्टा है जिसफे ये जौला जल पाती है ठीक है ये के सिकत थो हता है उसी के कारण जो होता है भूमिगत जो लवन है वो धरातल पर आ जाते हैं और मिट्टी को लमड़ी बना देते हैं और च्छारी बना देते हैं लवडी मिर्दा की क्रिसि के दिर्ष्टी कोड से अनूरवर मिर्दा के अंतरगत रखा जाता है, साथी साथ इसमें वरस्पतियों का अभिया भाव पाए जाता है, आपने उसर में देखा होगा कि कितना हरा बरा उसर होता है, पता है न आपको, अं? तो इसमें बतानी की लवडी मिर्दा का अधिकतर प्रसार पश्मी गुजरात में पूर्वी तट के जो डेल्टा ही छेतर हैं या फिर सुन्दरवन के जो डेल्टा छेतर हैं वहाँ पर लवडी मिर्दा पाई जाती है जहां पर समुद्र का जल क्योंकि समुद्र का जल खारा होता है उसमें पाय जाते हैं, वहाँ पर जो दिल्टाई छेत्र हैं, वो हमेशा समुद्र के जल में डूबे रहते हैं, इसलिए वहाँ पर लमड़ी छेत्रों का विकास हुआ है, इसको भी आप देख लिजेगा, इसका रामा कच्च का रन वगरा है, वहाँ पर भी लमड़ी छेत्र पाया जाते हैं, इसके अलामा कच्च के रन वगरा में, जिसके लिए दक्षणी पस्च्वी मांसोन सबसे प्रमक रूप से उत्तरदाई माना जाता है, चलिए, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला देरा जिप्सम तथा पायराइट का प्रयोग करके, जो लमड़ी मिट्टी य चारी युक्त मिट्टी जहां पर है, उसको उभ्याव बनाया जा सकता है, यानि इसकी चारीता को समाप्त करके, उस भूमी को क्रिसी योग के बनाया जा सकता है, यदि उसमें जिप्सम का इस्तिमाल कर दिया जाए, पायराइट वगरा का इस्तिमाल कर दिया जाए, आगे के आज पास लमडी अन एवं छारी मिट्टियों में अधिक तेजी से बृत्धी हुई जिसके काड़ बंजर भूमी की समस्या उत्पन्न हुई आपको पता होगा दोस्तो हरित क्रामती के बारे में हरित क्रामती जब हमारा देश पाकिस्तान के साथ लड़ रहा था 1965 में उसके लोगों के उत्पादन में बृधी के बारे में सोचा गया कि कैसे कोई किसान यacy 10 टन का उत्पादन करता है तो उसको उत्पादन में बृधी करा दिया जाय वह उत्पादन बढ़कर पंदर टन-बीच तन हो जाय उसके लिए दोस्तों सीचाई के सेक्टर पर बहुत ध्या करें तो हुआ क्या दोस्तों जब रहे नहर बना दिया गया तो नहरों में पानी छोड़ा जाता है, वो पानी जो होता है वो कुछ अंदर से भी आते रहते हैं पानी, भूमिकत जो जल होता हो भी उपर की तरफ आता रहता है और कुछ पानी बाहर के इसे नध्यों के माध्यान से आता रहता है तो उसके आस-पास के जो छेत्रों में वो धीरे-जीरे अनुप जाओ होने लगें क्योंकि के सिकत्यों की वज़य से वहां पर लवडी मृड़ी मृदा का विकास होने लगा और ये बड़ी समस्या हमारे सामने आगी हारांकि से निप्टा गया ब पालसा हो गया जामुन हो गया ये इन फसनों का विकास किया गया मतलब ये सारे पेड़ पौदे वहां पर लगा गया ये लमण प्रतिरोधी फसले या और बिक्ष माने जाते हैं इसलिए इनको विकास किया गया आगे देखे आठमा नंबर पर लाश्ट है पीत एवं जैव मिर्दा या फिर दल्दली युकत मिर्दा भी इसे का जाता है तो पीत मिर्दा क्या है इसके बारे में देख लीजे करहें इस मिर्दा का निर्मार नदियों के द्वारा निर्मित डेल्टाई छेत्रों में जल भरा होने के कारण हुआ है दोस्तों कुछ छेत्र ऐसे हैं जह जल भरा होने के कारण इसको पीट मिर्दा या दलदल युक्त मिटी का नाम दिया गया ये मिटी भी अमलिय सुभाव की होती है ध्यान दीजेगा कौन सा सुभाव है जैसे परवती मिटी में अमलियता पाई जाती है ठीक है उसी प्रकार से दलदली मिटी में भी अमलियता पा मैग गरोवन का नाम सुना है ना, तो मैग गरोवन अस्पतियों का विकास भी हैं पर हुआ है, करा या भारत में मुक्यत केरल के अलब पुझा जिला, उत्राकंड के अलमोडा में और सुन्दर बन के जो डिल्टाई छेत्र हैं, वहाँ पर ये दल्दली युक्त मिटियां पा पौधे होते हैं, जो कम उरुपता वाले छेत्रों में उग सकते हैं, बड़े आसानी से, ठीक है, सस्टेन कर सकते हैं, तो वह यहाँ पर बोई जाती है, उपीट दसा में वनस्पति की संव्रिद्धी के कारण, इसमें जिवास्म में अंस येवों हिवमस अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, क्योंकि मिट्टी दल्दली है, तो कोई भी चीज यहाँ से बाहर जाना ही फक्ता, वो पेड़ पौदे जब कटेंगे, गिरेंगे, तो वहीं गिरेंगे, और फिर वहाँ जिवास्म ठीक है, अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, जिस कारण ये मिद्रा, मिर पाए जाते हैं, वर्सारित में अधिकांस, पीटी मिट्टियां, जल में डूबी रती हैं, परंतु वर्सारितु समाप्त होते ही, इन मिट्टियों में चावल की खेती भी परियाप्त मात्रा में की जाती है, तो इसको ज़र आप ध्यान रखेगा, अगर आप इतनी बाते याद रखते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आपको भारत की मिट्टियों के इस चैप्टर में आपको कोई कंफिजन होगा, दोस्तों मैं आपसे बार-बार काता हूँ, कि आप आईए हमारे अप्लिकेशन से जुड़िए, हमारी वेबसाइट से जुड़िए, और हम से आप और भी बहतर तैयारी कर पाएंगे, ठीक है, तो जल्दी से आप गूगल प्ले स्टोर से इंस्टाल कर लिजी, स्टडी 91 का एप, जो आपको बड़ाई अल्प मिलेगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मैं दे दे रहा हूँ, वहां से जाकर भी आप डाउ स्कुरा ते रहें